इस पैंडेमिक सिचुएशन में भी मैं कम से कम दो interview per day ले रहा हूं। Hello India, welcome to Indian AI production. आज के हमारे इस ट्यूटोरियल का मेन टारगेट क्या है? Resume building, step to build career. जी हाँ दोस्तों, कि जब हम resume बनाते हैं तो resume बनाने का हमारा मेन मकसद क्या होता है? Resume बनाने का हमारा मेन मकसद यही होता है कि जो हमारा करियर है, हमें करियर बिल्ड करना है, तो करियर को बिल्ड करने की जो पहली स्टेप है उसको बोलते हैं resume बिल्डिंग। जितना आपका अच्छा resume उतने अच्छे आपको कॉल्स आएंगे, और जितने आपको अच्छे कॉल्स आएंगे उसी तरीके के आपके इंटरव्यू कंडक्ट होंगे, और जितने अच्छे आपके इंटरव्यू कंडक्ट होंगे, जिस तरीके से आप इंटरव्यू दोगे उसके बेसिस के ऊपर आपको job लगेंगे, और जो job लगेंगी वो आपका करियर डिसाइड करती है। इसीलिए resume बिल्डिंग को बोलते हैं स्टेप टू बिल्ड करियर। इस स्टूडियो को आपको एंड तक देखना है, और क्यों देखना है मैं आपको पूरा डिटेल में बताता हूं, क्योंकि यहां पर मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। एक दिन ऐसा था, एक दिन नहीं, बहुत सारे महीने थे कि मुझे एक भी कॉल नहीं आ रहा था, लेकिन आज की कंडीशन में देखा जाए तो मुझे एक दिन में स्क्रीनिंग के कम से कम चार से पांच कॉल आते हैं, और यहाँ पर इस पैंडेमिक सिचुएशन में भी मैं कम से कम दो interview per day ले रहा हूं। तो यहाँ पर आपको स्किल्स आनी चाहिए कि resume किस तरीके से बिल्ड करना है। और इस video के एंडिंग में आपको मैं ढेर सारे टेम्पलेट्स दूंगा, उसका इस्तेमाल करके आप आपके हिसाब से जितने भी resume बनाना चाहते हो उतने resume आप बना सकते हो। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आज हम जो resume बिल्ड करने वाले हैं तो आपको डेटा साइंटिस्ट का, machine learning, data analyst, Python developer, deep learning engineer, artificial intelligence engineer, computer vision, natural language processing engineer, तो इस पर्टिकुलर पोस्ट में आपको job लेना है तो उसके लिए किस तरीके से बेस्ट resume बनाना है जिसका इस्तेमाल करके आपको ढेर सारे कॉल्स आएंगे और उसके बाद उस कॉल को आप कन्वर्ट करते हो job में। यहाँ पर आपको ये भी नहीं सोचना कि जैसे कि मैंने बताया कि डेटा साइंस, machine learning, इस फील्ड के बारे में हम किस तरीके से resume बनाने वाले हैं। आप कोई भी फील्ड को बिलोंग करते हो तो आपको किस तरीके से resume बनाना है यहाँ पर मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ। सेम स्टेप रहेंगी, सब कुछ सेम रहेगा, बस वहां पर जो कीवर्ड डालने हैं, जो आपका knowledge है वो आपके हिसाब से डालना पड़ेगा। तो चलो यार बिना देर करते हम आगे बढ़ते हैं। Resume को बिल्ड करना है तो सबसे पहले आपको ऑन पेज एसईओ करना पड़ेगा। आपको डिजिटल मार्केटिंग का आपको knowledge होगा तो बहुत अच्छा है, वही knowledge हमें resume बिल्डिंग को अप्लाई करना है। आपको knowledge नहीं है तो चिंता करने की कोई जरूरत नहीं, यहाँ पर मैं आपको पूरी स्टेप बताने वाला हूँ, जो भी मेरे पास knowledge है वही पूरा knowledge आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो ऑन पेज एसईओ का मतलब क्या होता है कि जो हमारा resume है हमें इस तरीके से बिल्ड करना है तो जो हमारे रिक्रूटर की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से फुलफिल होना चाहिए। तो यहां पर हम क्या करेंगे, मेन कीवर्ड्स के ऊपर फोकस करने वाले हैं। अब यहां पर हमें ऑन पेज एसईओ और कीवर्ड का इस्तेमाल क्यों करना है, यहां पर मैं आपको जस्ट सिंपल सा एग्जांपल दूंगा। मान लो आपको शादी करनी है, राइट, आप मेल हो या फीमेल हो कंसिडर करो। जस्ट फिलहाल हम कंसिडर करते हैं कि आप मेल हो और आपको किसी के साथ शादी करनी है, आपका किसी के पास बायोडेटा आ चुका है, तो सबसे पहले आप उस बायोडेटा में क्या सर्च करोगे, डेफिनेटली आप ये सर्च करोगे कि वो जो बायोडेटा है वो मेल का है या फीमेल का है। मान लो मेल का है, आप बिना देर के तुरंत उस बायोडेटा को साइड में लेके जाओगे, आप उसको एक्सेप्ट नहीं करोगे। मान लो आप फीमेल हो तो डेफिनेटली आप वहां पे मेल देखोगे। तो ये मेन कीवर्ड है मेल या फीमेल, राइट। नेक्स्ट आप क्या देखोगे, मान लो आप मेल हो और आपकी जो एज है वो 25 ईयर है, तो डेफिनेटली आप देखोगे कि जो लेडीज है उसकी एज कम से कम 25 या उससे कम होनी चाहिए। मैक्सिमम हम यही सर्च करते हैं। मान लो उस प्रोफाइल में जो लेडी का एज है वो 30 है, तो डेफिनेटली आप उसको एक्सेप्ट नहीं करोगे, तो आप उसका बायोडाटा साइड में लेके जाओगे। उसी तरीके से मान लो आपको जो लेडी है वो आपको फेयर लेडी चाहिए या ब्लैक चाहिए, उसके हिसाब से आप देखोगे। मान लो आपको फेयर चाहिए और वहां पे ब्लैक है, डेफिनेटली आप उसको इग्नोर करेंगे। इसी तरीके से जो हमारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है वो हमें जरूरी रहते हैं, उसके हिसाब से हम उस बायोडाटा को एक्सेप्ट करेंगे। इसी तरीके से जो रिक्रूटर रहते हैं, राइट, तो जो रिक्रूटर रहते हैं उनको जो पर्टिकुलर बंदा चाहिए तो उस बंदे के पास कौन सा कौन सा नॉलेज है, तो उसके लिए सबसे पहले उनके पास क्या है, उनके पास आपका resume है, राइट, करिकुलम विटा है, तो उसके हिसाब से वो आपको जज करेंगे कि भाई ये बंदा कौन सा है, इसके पास क्या नॉलेज है, और इसके हिसाब से वो आपको एक्सेप्ट करेंगे। मतलब आपका resume एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद वो जो resume है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉलिंग में, स्क्रीनिंग में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंस है कीवर्ड का। तो चलो यार हम देखते हैं कि as a data scientist, machine learning engineer, data analyst, computer vision engineer, natural language processing engineer, deep learning engineer, artificial intelligence engineer, Python developer, तो इन पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कौन से कौन से इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, प्राइमरी कीवर्ड क्या है और सेकेंडरी कीवर्ड क्या है, उसको हम देखते हैं। तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्राइमरी कीवर्ड को देखते हैं। और प्राइमरी कीवर्ड आपके resume में होना ही चाहिए। मान लो आपके resume में प्राइमरी कीवर्ड नहीं है तो बिल्कुल जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस पोस्ट से आपको कोई भी कॉल नहीं आएगा। और मान लो आपको कोई कॉल आता है तो समझ लेना उसमें कोई झोल है। तो चलो यार सबसे पहले देखते हैं प्राइमरी कीवर्ड्स क्या है। तो यहाँ पे जो प्राइमरी कीवर्ड्स है वो है data science, data scientist, machine learning, deep learning, artificial intelligence, computer vision, natural language processing, Python, R, data analyst, EDA, exploratory data analyst, exploratory transform and load. तो ये कीवर्ड प्राइमरी होने ही चाहिए आपके resume में, राइट। नेक्स्ट है सेकेंडरी कीवर्ड्स, वो भी आपके resume में होना ही चाहिए। तो वो कीवर्ड कौन से है, वो है deployment, AWS, CGP, Azure, Flask, Django, REST API, library, Pandas, NumPy, Matplotlib, Seaborn, OpenCV, NLTK, Keras, TensorFlow, Scikit-learn, projects, CNN, RNN, ANN, Jupyter Notebook, Spyder, PyCharm, machine learning algorithms, supervised learning, unsupervised learning. तो ये कीवर्ड आपके resume में होना ही चाहिए, मतलब चाहिए ही चाहिए। और ये कीवर्ड नहीं होंगे तो मैं आपको बोलूंगा कि आपको कॉल आएंगे ही नहीं, आएंगे तो मतलब बहुत ही रेयर आएंगे। मैंने आपको बोल दिया कि भाई आपको कॉल आएगा मतलब कोई काम का नहीं रहेगा। तो चलो यही कीवर्ड का इस्तेमाल करके हमें क्या करना है, हमें resume को बिल्ड करना है। क्या करना है, यही कीवर्ड को फोकस करना है और इसका इस्तेमाल करके हमें resume को बिल्ड करना है। अब यहाँ पर आप सोचोगे यार जो भी आपने यहाँ पे हमें बताया है ये टेक्नोलॉजी हमें आती नहीं है, तो हम क्या करेंगे, क्या इस कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे? बिल्कुल करेंगे, हमें करना ही पड़ेगा। हम नहीं करेंगे तो ध्यान रखना आपको कॉल नहीं आएगा।
राइट। लेकिन आप सोचोगे कि यार हमने सोचा है कि जब हम resume बिल्ड करेंगे तो बिल्ड करने वक्त जो भी हम resume में डालते हैं उसका ज्ञान हमें होना चाहिए, नहीं तो हमें दिक्कत आएंगे। बिल्कुल ये बात सही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो भी आपने टेक्नोलॉजी डाली है तो उसका आपको डीप नॉलेज होना चाहिए। जैसे कि आप बोलोगे कि भाई हमें डिप्लॉयमेंट करना आता है, आप डेटा साइंटिस्ट हो, machine learning इंजीनियर हो, आपको डिप्लॉयमेंट करना आना ही चाहिए, मतलब आना ही चाहिए, राइट। तो आपको जस्ट क्या करना है, एक आध वीडियो देखना है एडब्ल्यूएस का, और आपने जो मॉडल बिल्ड किया है तो फ्लास्क का, डिजांगो का इस्तेमाल करके उस मॉडल को किस तरीके से डिप्लॉय करते हैं, वो छोटा सा आपको नॉलेज होना चाहिए। वो नॉलेज है, आप बोल सकते हैं कि हाँ भाई हमने एडब्ल्यूएस का इस्तेमाल किया था, बेसिक नॉलेज है, काम खत्म। उसी के साथ सीजीपी एजोर उसको आप घुमा सकते हो। तो आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, आपका दिमाग लगा के जो भी इंटरव्यू आपको क्वेश्चन पूछेगा उसके हिसाब से उनको बताना है, राइट। ट्विस्ट करना है, थोड़ा सा ध्यान रखना है। नेक्स्ट, अब आपको ध्यान रखना है जब भी आप resume बनाते हो, resume मतलब क्या होता है? Resume मतलब होता है आपका फेस। जितना आपका सुंदर फेस उतना आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। मान लो आपका resume इस तरीके से कि जैसे कि आप सवेरे उठते हो और आपका जो फेस दिखता है ना उस तरीके से आपका resume होगा तो कौन आपको दिखेगा, राइट। तो आपको क्या करना है, आपके resume को मेकअप करना, राइट। उसको बिंदी लगानी है, उसको लिपस्टिक लगानी है, उसको झूमर लगाना है, जो भी लगाना है तो वो आपको लगाना है। इसी तरीके से जैसे कि कोई लेडी बहुत सारा मेकअप करती है, राइट, और उसके बाद आपको पता है कि वो लेडी किस तरीके से दिखती है, उसी तरीके से वही हमें टेक्निक को इस्तेमाल करना है और उसके बाद हमारे resume को अच्छी तरीके से एकदम डिजाइन करना है, एकदम उसको ब्यूटीफुल बनाना है। हमारे resume को इस तरीके से बिल्ड करना है कि मान लो ऐसा लगेगा कि उसको हमने ब्यूटी पार्लर से लेके आए हैं, राइट। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जैसे उस लेडी का आप यहाँ पे फेस देख सकते हो, इस फेस को हमें देखना है और हमारे resume को बिल्ड करना है। क्या करना है, इस लेडी का फेस देखना है और हमारे resume को बिल्ड करना है। तो चलो सबसे पहले इस लेडी का आपको फेस दिखाई दे रहा है, राइट। फेस में आपको सबसे ऊपर क्या दिखाई दे रहा है, आपको दिखाई दे रहा है कि भाई बिंदी दिखाई दे रही है। तो चलो अब हमें resume को बिल्ड करना है, राइट। Resume को बिल्ड करने के लिए हमें कौन से सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना है, तो आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का इस्तेमाल करना है और उसके बाद जो भी हम फाइल क्रिएट करेंगे उसको हम पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे। तो चलो आपके सिस्टम में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड नहीं होगा तो आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, और आपको इंस्टॉल नहीं करना है तो आप ऑनलाइन डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन कर लिया है और यहाँ पे मैंने फाइल को भी नाम दे दिया है बाय डेटा साइंटिस्ट resume. ध्यान रखना है आपका जो भी resume होगा वो किस पर्टिकुलर पोजीशन के लिए उसका नाम होना जरूरी है और उसी के साथ आपका नाम भी वहां पे होना जरूरी है, राइट। तो ये हमारा resume है, आप देख सकते हो हमारे resume में ये जो हमारा मेन पेज है इसमें बॉर्डर आपको दिखाई दे रही है, तो ये हमारी बॉर्डर है। तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस लेडी के फेस को हम रेफर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेडी के फेस में यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सबसे पहले बिंदी, तो हमारे resume में हमें बिंदी को लगाना है। अब बिंदी का मतलब क्या होगा, अब बिंदी का मतलब यह है कि आपको कौन से पोजीशन के लिए अप्लाई करना है। जैसे कि आपकी पोजीशन है डेटा साइंटिस्ट, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले ऊपर लिखना पड़ेगा डेटा साइंटिस्ट। आपकी पोजीशन है machine learning इंजीनियर, तो आपको सबसे पहले ऊपर लिखना पड़ेगा machine learning engineer. Computer vision, Python programmer, जो भी है वो आपको सबसे पहले लिखना है। जैसे कि हम पुराने जमाने में लिखते थे resume, सीवी, बायोडेटा, तो वो जमाना चला गया भाई, राइट। हमें यहाँ पे नहीं बताना है कि भाई हमारा resume, आपको डायरेक्ट मेंशन करना है कि हमें यार डेटा साइंटिस्ट बनना है, देखो ये डेटा साइंटिस्ट का resume है, तो इसलिए आपको डायरेक्ट वो कीवर्ड लिखना ही है।
इसका जो इंपैक्ट है ना, बहुत अच्छा खासा इंपैक्ट पड़ता है। यहाँ पर आपको सीवी नहीं लिखना है, ना आपको resume लिखना है, कौन सी पोस्ट है उसके लिए लिखना है। अब यहाँ पे ध्यान रखना है, मैक्सिमम जब आपको कोई पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, जैसे कि वहाँ पे पाइथन डेवलपर होगा, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको जो मेन बिंदी है, मतलब आपके resume की जो मेन बिंदी है ना, जो हेडिंग है, उसमें आपको चेंज करना है पाइथन डेवलपर। आपको कंप्यूटर विजन के लिए अप्लाई करना है कंप्यूटर विजन, आपको डीप लर्निंग के लिए है तो deep learning, artificial intelligence artificial intelligence. लेकिन मैक्सिमम देखा जाए तो डेटा साइंटिस्ट और machine learning इंजीनियर यही पोस्ट अवेलेबल रही है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, machine learning engineer and data scientist ये आप यहाँ पे लगा सकते हो। ओके, अब हमने यहाँ पे बिंदी लगा दी, अब हमें क्या करना है, तो चलो इस लेडी का हम क्या करते हैं, फेस को रेफर करते हैं। तो देखो बिंदी के नीचे क्या है, बिंदी के नीचे दो आंखें हैं और आंखों को देखो कितनी अच्छी तरीके से सजाया है। तो यही हमें क्या करना है, हमारे resume में भी दो आंखें लगाने बहुत इंपॉर्टेंट है। आंखों का काम क्या है, देखने का। तो चलो यार, जब भी कोई इंटरव्यू रहेगा, राइट, जब भी कोई इंटरव्यू रहेगा, आपका देख लेगा भाई ये पोस्ट है डेटा साइंटिस्ट की, तो आपको सबसे पहले आपका नाम क्या है, आपको किस तरीके से उसको कॉल करना है, क्योंकि आपको ईमेल करना पड़ेगा, आपको फोन नंबर रखना पड़ेगा, आपने कोई पर्टिकुलर ब्लॉग में कुछ लिखा है, आपने कुछ क्या किया है, जो भी कुछ किया है वो आपको वहां पे मेंशन करना है, उसकी लिंक देनी है। तो चलो अभी हम यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आपका नाम होना चाहिए। आपका नाम शॉर्ट में लिख सकते हो, आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम या मिडिल नेम भी रख सकते हो। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो आपका है मोबाइल नंबर। यहाँ पर आपका जो परमानेंट मोबाइल नंबर है, जो 24 आवर्स सातों दिन और 365 दिन आराम से स्मूथ चलने वाला है, वही मोबाइल नंबर देना है। आपको नेटवर्क का इश्यू आता है तो ध्यान रखना है, जो भी नेटवर्क आपके एरिया में अच्छा खासा चलता है चौबीसों घंटे, वही मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको देना है। नेक्स्ट है ईमेल आईडी। ईमेल आईडी देना बहुत जरूरी है और ध्यान रखना है, जैसे कि यहाँ पर ईमेल आईडी है, आपकी ईमेल आईडी रहेंगी sexy boy at the rate Gmail dot com. इस तरीके से बिल्कुल नहीं रखना है, क्योंकि आपका जो जीमेल आईडी है वो इस तरीके से होना चाहिए कि भाई आपका जीमेल आईडी दिखेगा ना तो देख के ही बोलेगा कि भाई क्या बंदा यार, इसको इस फील्ड के लिए इतना इंटरेस्ट है कि उसने ईमेल आईडी को भी अपने गोल के हिसाब से क्रिएट किया। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो cask dot data scientist at the rate Gmail dot com. तो इससे क्या होता है, इससे अच्छा खासा इंपैक्ट पड़ता है और यहाँ पे मेरा नाम भी है तो जो भी इंटरव्यू रहेगा उसको पता भी चलेगा। तो इस तरीके से आपको ईमेल आईडी बनानी है। ईमेल आईडी आप ढेर सारे बना सकते हो एक मोबाइल नंबर के ऊपर, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि स्पेशल ईमेल आईडी आप बना लो। नेक्स्ट आपको राइट साइड में, हमारा लेफ्ट आई हो गया, अभी राइट साइड में हमें क्या करना है, राइट साइड में आपको ध्यान रखना है, आपको जो भी आपने आज तक काम किया होगा, फर्स्ट आपको क्या करना है, लिंक्डइन के ऊपर प्रोफाइल बनाना ही, मतलब बनाना ही है, और उसके बाद उसकी आपको लिंक यहाँ पे शो करनी है। नेक्स्ट आपने जो भी काम किया होगा, जैसे कि आपने प्रोजेक्ट किए होंगे, तो आपको यहाँ पे गिटहब की जो लिंक है वो गिटहब रिपोजिटरी की आपको यहाँ पे लिंक डालनी है, मतलब डालनी है। इसी के साथ आपने ब्लॉग क्रिएट किए होंगे, आपने कहीं पर भी नॉलेज शेयर किया होगा, तो उस पर्टिकुलर ब्लॉग का भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर एड्रेस डाल सकते हो। और आपको ब्लॉग के ऊपर किस तरीके से काम करना है ये आपको मैं लास्ट में बताऊंगा। तो राइट, तो हमारे यहाँ पे लेफ्ट आई और राइट आई हो चुके हैं। इस तरीके से हमारा अभी resume बन चुका है। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, तो चलो फिर से उस फोटो को रेफर करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आंखें के नीचे क्या है, हमारी है नोज। अब हमें क्या करना है, हमें नोज का इस्तेमाल करना है। तो चलो अब यहाँ पर हम लेते हैं नोज। तो चलो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है करियर ऑब्जेक्टिव। अब करियर ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है? करियर ऑब्जेक्टिव का मतलब यह है कि आप आपके करियर में क्या बनना चाहते हो, कौन सा नॉलेज है, उस नॉलेज का इस्तेमाल करके आपके जीवन में आप क्या बनना चाहते हो। जैसे कि आप बोलोगे कि यार मुझे माउंटेन के ऊपर चढ़ना है, बिल्कुल वो नहीं लिखना है। आपको करियर ऑब्जेक्टिव इस तरीके से लिखना है कि उसमें आपका नॉलेज भी शो होना चाहिए और उसी के साथ कंपनी को क्या फायदा होने वाला है और आपको क्या फायदा होने वाला है, इस तीन चीजों के ऊपर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर हमने लिखा है to be associate with progressive organisation where I can employ data science, data analyst, machine learning, deep learning, computer vision, knowledge and skills to contribute the growth of organization and personal growth in an effective manner. देखो यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने जो हमारे प्राइमरी कीवर्ड्स है उसको यहाँ पर हमने फोकस किया है, राइट। और उसी के साथ हमने यहाँ पर यह भी बता दिया है कि भाई हमारा मेन गोल ये है कि जो कंपनी है उस कंपनी को हमें क्या करना है, हमें उसकी इफेक्टिव मैनर से ग्रोथ करनी है और हमें कंपनी का ही फायदा नहीं करना है, हमें हमारा भी फायदा करना है। नहीं तो कोई बंदा बोलेगा कि भाई हम इतना काम करेंगे कि आपकी कंपनी ग्रो होंगी। कोई भी सिर्फ कंपनी के लिए काम नहीं करता, वो अपने लिए भी काम करता है, इसलिए आप जॉब ले रहे हो। तो यहाँ पे आपका भी बताना है और कंपनी का भी बताना है, जो ट्रू है वही बताना है, राइट। इस तरीके से आपको करियर ऑब्जेक्टिव क्रिएट करना है, ना कि आपको मुझे गाड़ी लेनी है, मुझे बंगला बांधना है, मुझे कार लेनी है, ऐसा करियर ऑब्जेक्टिव नहीं लिखना है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, तो देख सकते हो नोज के नीचे हमें क्या करना है। अब देख सकते हो नोज के नीचे आना है, आपको धीरे धीरे आना है, आपको फास्ट में नीचे नहीं चलना है। तो नोज के नीचे क्या है, एक है लिप्स, क्या है, अपर लिप्स है। तो चलो अभी हम क्या करते हैं, हमारे resume में अपर लिप्स का इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे resume का अपर लिप्स क्या है, समरी। समरी का मतलब क्या होता है, समरी में हमें हमारी पूरी लव स्टोरी बता देनी है, मतलब हमारे पास क्या नॉलेज है, हमारे पास कितना एक्सपीरियंस है और हम क्या-क्या उखाड़ सकते हैं। मतलब कंपनी में हम जाएंगे तो हम क्या-क्या काम कर सकते हैं और हमने आज तक क्या-क्या उखाड़ा है, वो शॉर्टकट में आपको समरी में बता देना है। तो जैसे कि यहाँ पर हमने बता दिया कि around three plus years of working experience as a data scientist. देखो प्राइमरी कीवर्ड आ गया है, developing secondary keyword, high skill data science and machine learning, deep learning based application and services. Next हमने बोला कि भाई machine learning end to end model deployment on cloud AWS Azure Heroku. तो देख सकते हो यहाँ पर हमने सेकेंडरी कीवर्ड को अप्लाई किया। नेक्स्ट है expertise in validating the data using EDA, exploratory data analysis, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वर्ड तो आपको डालना ही मतलब डालना ही है। ETL techniques, general tendency, discrepancy, ये आपको छोड़ देख सकते हो। डेटा विजुअलाइजेशन ध्यान रखना है, डेटा विजुअलाइजेशन मानी ये कीवर्ड सेकेंडरी में नहीं डाला था, लेकिन ये आपको डालना पड़ेगा। जब आप डेटा साइंटिस्ट का काम करते हो तो आपके पास क्या आता है, सबसे पहले तो डेटा आता है, तो डेटा के ऊपर आपको ईडीए ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ता है, वहां पर आपको डेटा को विजुअलाइज करना ही पड़ता है। तो इस चीज को आपको रखना पड़ेगा। अब ध्यान रखना है, देख सकते हो हमारे फर्स्ट पॉइंट में हमने कुछ वर्ड को बोल्ड किया है, जैसे कि थ्री प्लस ईयर्स, जैसे कि data scientist, model deployment, EDA। तो जो भी हमारे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स रहते हैं उसको हमें हाईलाइट करना है, क्योंकि जो भी पर्सन आपका resume रीड करेगा ना तो पूरा resume रीड नहीं करता है, उसको जो जो मेन मेन कीवर्ड दिखता है वो सबसे पहले देख लेता है, उसके बाद आपका resume साइड में रख देता है। तो यहाँ पे आपको हाईलाइट करने जो भी इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है। नेक्स्ट है proficiency in understanding and analysing visualisation of a data, pre-training to various domain, build best fit model based on the data and providing approach insight to business problem. उसके बाद excellent problem solving skill with attention to detail and focus the quality. Solid understanding of mathematical foundation behind machine learning algorithm and comfortable with discussing them in details. ध्यान रखना यहाँ पे मैथमेटिक्स का हमने बोला है, machine learning एल्गोरिथम बोला है, तो ये कीवर्ड होने चाहिए। मैथमेटिक्स भी हमने सेकेंडरी में नहीं डाला था, वो भी आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि जब डेटा साइंटिस्ट काम करता है तो सब कुछ है मैथ्स, बिहाइंड में मैथ ही मैथ है, तो हमें इस चीज का भी ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट है solid programming skill with C, Python, its libraries like NumPy, Pandas, Matplotlib, Seaborn, scikit-learn, Keras, TensorFlow, OpenCV etcetera. तो इस चीज का भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा, हमारे पास कौन सी कौन सी टेक्नोलॉजी का हमारे पास ज्ञान है वो आपको डालना पड़ेगा। अब कौन सी टेक्नोलॉजी का ज्ञान है जो डेटा साइंटिस्ट के लिए इंपॉर्टेंट है वो होना ही चाहिए। नेक्स्ट है experience implementing multiple purpose machine learning algorithms. देखो यहाँ पे machine learning एल्गोरिथम्स ये इंपॉर्टेंट है, ये हमें डालना ही पड़ेगा। और machine learning एल्गोरिथम में आप जैसे कि एसवीएम डालते हो, रैंडम फॉरेस्ट डालते हो, एक्सजीबूस्ट डालते हो, वो भी आप एल्गोरिथम मेंशन करते हो तो अच्छा होगा। नेक्स्ट है preparing summary report based on the client requirement and interacting with the on site team as well as client on a weekly basis. जब भी आप machine learning deep learning project complete करते हो तो आपको एक रिपोर्ट बनानी पड़ती है और उस रिपोर्ट बनाने के बाद क्लाइंट को बताना पड़ता है। जैसे कि आपने डेटा विजुअलाइजेशन कर लिया, तो डेटा विजुअलाइजेशन आपने क्यों किया? क्या आपके लिए किया? बिल्कुल नहीं, आपने क्लाइंट को बताने के लिए किया, तो वो उसके लिए आपको रिपोर्ट बनानी पड़ेगी, तो वो भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। Passionate about working on the large data set and able to design a high value added solution to business stakeholder, controlling well with the internal team and client with agile methodology. तो इस तरीके से इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको समरी में डालने ही मतलब डालने ही है। और ऐसा नहीं कि समरी मतलब आपने पूरी आपकी लव स्टोरी बता दी शुरुआत से लेकर एंडिंग तक, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वही डालना है, नहीं तो आपने समरी एक पेज की दो पेज की बना ली, कोई मतलब नहीं, कोई देखेगा नहीं आपका resume, आपके resume में भेलपूरी खा लेंगे, इसलिए आपको उतना समरी नहीं लिखना है। इंटरेस्टिंग पॉइंट लिखना है जिससे आपकी पूरी की पूरी जर्नी पता चल जाए। ओके, तो यहां पर हमने क्या किया, अपर लिप्स बना लिया है। अब आते हैं मुद्दे के बाद, अब हमें अपर लिप्स के बाद क्या करना है, अब हम चलते हैं उस फोटो को देखते हैं। तो जैसे कि देख सकते हो अपर लिप्स के नीचे क्या है, अपर लिप्स के नीचे हमारा मुंह का अंदर अभी हमें घुसना है। क्या करना है, हमें मुंह के अंदर घुसना है और मुंह के अंदर घुसने के बाद हमारे पास क्या क्या पूरा हमें देखना है। तो चलो यार अभी हम मुंह के अंदर घुसते हैं।
तो जैसे हमारी समरी हो जाती है तो समरी हो जाने के बाद हमें बताना पड़ता है कि हमने क्या-क्या किया है, मतलब हमने क्या-क्या आज तक उखाड़ा है। तो उसलिए हमें बताना पड़ेगा कि हमने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग की है, जो भी आपने डिग्री की है, डिप्लोमा किया है वो आपको बताना है, कौन से कॉलेज से किया है, कौन से यूनिवर्सिटी से किया है, आपने ट्वेल्थ कब किया है, आपने टेंथ कब किया है, कौन से बोर्ड से किया है, आपने मार्क कितने लिए, वो भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपके पास दो चॉइस है, आप जो भी एकेडमिक डिटेल्स है वो आप टेबल्स में बता सकते हो या आप सिंपल लाइन में भी बता सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेंगे। तो इस तरीके से आपको एकेडमिक डिटेल्स बतानी है। ध्यान रखना है आपके परसेंटेज कम होंगे, आपके परसेंटेज कम होंगे तो आपको क्या करना है, आपको परसेंटेज नहीं शो करना है, बस आपने कौन सा कोर्स किया है और उसके बाद कौन से ईयर में किया है वही बताना है। लेकिन आपके परसेंटेज अच्छे खासे हो तो आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट हमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है सर्टिफिकेशन। हमें सर्टिफिकेशन बताने हैं, मतलब किसी भी हालत में आपको बताने हैं, क्योंकि आपने इंजीनियरिंग की है। इंजीनियरिंग में हम पूरे के पूरे सब्जेक्ट पढ़ते हैं, लेकिन हमें स्पेशलाइजेशन बताना ही पड़ेगा, जैसे कि machine learning, deep learning, Python programming, C programming. आपको सी प्रोग्रामिंग कब बताना है, जब आप कंप्यूटर विजन में जाते हो, राइट। Machine learning है, जो भी इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, जब आप एआई में जाते हो तब आपको इंटरनेट ऑफ थिंग्स काम पड़ेगा। तो जो भी आपने सर्टिफिकेट किए हैं वो आपको बताने हैं। मान लो आपने सर्टिफिकेट नहीं किए, मैं आपको डायरेक्ट सजेस्ट करूंगा कि आपको सर्टिफिकेशन करना ही पड़ेगा। मतलब इसका इंपैक्ट क्या होता है, मान लो आपके पास कोई सर्टिफिकेशन नहीं है, बट आपने बोल दिया कि भाई मैंने यूट्यूब इधर उधर से सीख लिया है। जब आप सर्टिफिकेशन दिखाते हो ना, उसका इंपैक्ट कुछ ना कुछ तो पड़ता ही है। मान लो टेन परसेंट पड़ेगा, वन परसेंट पड़ेगा, कुछ ना कुछ पड़ेगा, और आपने सर्टिफिकेशन वापस शो नहीं किया तो उसका इंपैक्ट जीरो पड़ेगा। तो भाई जीरो से अच्छा है कुछ परसेंटेज, वन रहे टू रहे, वो परसेंटेज हमें काम आएंगे। अब आप सोचोगे यार हमारे पास सर्टिफिकेशन करने के लिए पैसे नहीं है, कुछ नहीं, किसने बोला आपको पैसे खर्च करने के लिए? आपको कोई पैसे खर्च नहीं करने। जैसे यूडेमी है, यूडेमी के ऊपर जाओ, तीन सौ साठ के ऊपर कम से कम तो आपको एक कोर्स मिल ही जाता है। यूडेसिटी है, डीप लर्निंग डॉट ए आई है, तो कुछ ऐसे ढेर सारी वेबसाइट है वहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सर्टिफिकेशन मिल जाते हैं, तो आप वो भी लगा सकते हो। जस्ट हमें शो करना है, हमें मेंशन करना है, हमें क्या करना है, हमारा जो resume है उसकी जो डिटेल है वो हमें बढ़ानी है, उसको हमें अच्छा खासा डेकोरेट करना है, इसीलिए आप सर्टिफिकेशन लगा सकते हो। लेकिन आपने कैसे सर्टिफिकेशन किया है तो बहुत अच्छी बात है। और उसी के साथ जो भी आपने सर्टिफिकेट कोर्स किया वो कितने दिन का था, एट वीक का था, ट्वेल्व वीक का था, तीन महीने का था, कितने महीने का था, वो भी आप मेंशन कर सकते हो। उसकी एक्सपायरी डेट होंगी तो वो भी आप मेंशन कर सकते हो, और कहाँ से किया वो भी आप मेंशन कर सकते हो। ऐसा नहीं कि जिस बंदे ने सर्टिफिकेट किया तो उसके पास अच्छा खासा नॉलेज है और जिसने सर्टिफिकेट नहीं किया उसके पास अच्छा खासा नॉलेज नहीं है, ऐसा नहीं है। बट हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें हमारे resume को अट्रैक्टिव बनाना है, इसीलिए हमें सर्टिफिकेशन रखना है। नेक्स्ट पेज में हम आते हैं और अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज को मेंशन करना है। मान लो आप एक्सपीरियंस पर्सन हो तो आपको क्या करना है, आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस लिखना है। आपने इंटर्नशिप की है तो आप यहाँ पे इंटर्नशिप लिख सकते हो।
आप फ्रेशर होंगे तो आपको यहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं करना है, आपको आगे चलना है। यहाँ पर हम फिलहाल यही कंसिडर करते हैं कि आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा कि भाई एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस में आपको लिखना है सबसे पहले आपकी कंपनी का नाम और आपने कब ज्वाइन किया था और कब तक आपका वहां पे उस कंपनी में सफर था, वो आपको लिखना है। लेकिन यहाँ पे मेंशन करना है कि भाई उस पर्टिकुलर कंपनी में कितना साल आपने काम किया। तो देख सकते हो हमने कंपनी का नाम और उसके बाद यहाँ पर हमने हाईलाइट किया क्या कितने साल हमने काम किया। नेक्स्ट यहाँ पर हमने यहाँ पे हाईलाइट किया डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन उस कंपनी में आपकी क्या थी, डेटा साइंटिस्ट थी। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, बहुत सारी कंपनी रहती है उसके हम क्लाइंट के लिए काम करते हैं, तो आपको क्या करना है, आपके क्लाइंट का भी नाम मेंशन कर लेना है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, जो भी हम कंपनी में काम करते थे तो उसको हमें शॉर्टकट में बताना है कि भाई उस कंपनी में हम कौन सा कौन सा काम कर रहे थे। जैसे कि यहाँ पे मैंने मेंशन कर लिया work on small and large scale data set to analyse using ETL and EDA technique done by Python and its library visualisation. जो भी हमारी कहानी है उस कंपनी के साथ, वो कहानी आपको यहाँ पे शॉर्ट में बतानी है। और ध्यान रखना हमें इस तरीके से यहाँ पे कहानी बतानी है कि जो आने वाली कंपनी उसके लिए वो काम में आ जाएंगे, राइट। अब है मुद्दे की बात, ये चीज होनी ही चाहिए, मतलब होनी ही चाहिए। आप एक्सपीरियंस हो, आप फ्रेशर हो, वो चीज होनी चाहिए। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, तो चलो अभी हम क्या करते हैं, फिर से उस फेस को याद करते हैं। तो जैसे कि हमने अपर लिप को बना लिया है, हमने मुंह के अंदर चले गए, अभी हमें आना है मुंह के बाहर, और मुंह के बाहर नीचे क्या है, जस्ट हमें थोड़ा सा नीचे आना है, तो हमें क्या है, लोअर लिप है। अब हमें लोअर लिप को इस तरीके से सजाना है कि उस लोअर लिप को देख लिया मतलब मजा ही आ जाएगा। तो चलो यार, उसके लिए हमारे resume में हमें क्या करना है, तो यहां पर हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है प्रोजेक्ट्स। हमारे resume में हमें प्रोजेक्ट डालने हैं, मतलब डालने ही डालने हैं। प्रोजेक्ट्स में क्या करना है, अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपको डेटा साइंटिस्ट बनना है, मतलब आप बन चुके हो, राइट। आपको शोकेस करना है, तो आपके पास कम से कम तीन प्रोजेक्ट होने चाहिए, थ्री प्रोजेक्ट होने ही चाहिए, मतलब चाहिए ही चाहिए। फर्स्ट प्रोजेक्ट होना चाहिए आपका machine learning एल्गोरिथम्स के ऊपर। कौन से machine learning एल्गोरिथम, जैसे कि एसईओ में डिसीजन ट्री है, रैंडम फॉरेस्ट है, एक्सजीबूस्ट है। तो इस पर्टिकुलर एल्गोरिथम के ऊपर, मतलब सुपरवाइज लर्निंग एल्गोरिथम के ऊपर, रिग्रेशन एंड क्लासिफिकेशन के ऊपर कम से कम एक प्रोजेक्ट होना ही चाहिए। जैसे कि आपने एक रिग्रेशन कर सकते हो, और अच्छी बात यह रहेंगी कि आप क्या करना है, रिग्रेशन के ऊपर एक प्रोजेक्ट बनाओ, एक क्लासिफिकेशन के लिए प्रोजेक्ट बनाओ, कम से कम दो प्रोजेक्ट रिग्रेशन एंड क्लासिफिकेशन के लिए होनी चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट आपका डीप लर्निंग के ऊपर प्रोजेक्ट होना ही चाहिए। एक है आपका कंप्यूटर विजन के ऊपर और दूसरा है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के ऊपर। तो यहाँ पर आपके चार प्रोजेक्ट हो जाते हैं, कम से कम तो तीन होने ही चाहिए और चार आपने बना लिए तो बहुत अच्छी बात है। और इसी के साथ जब भी आप प्रोजेक्ट बनाते हो तो कम से कम जो भी आपके चार प्रोजेक्ट होंगे वो टोटल फोर इंडस्ट्री को बिलोंग करते होंगे, कम से कम चार इंडस्ट्री को बिलोंग करते होंगे। आप फ्रेशर हो तो ये चीज होनी ही चाहिए। आपका एक प्रोजेक्ट होना चाहिए हेल्थ केयर के लिए, दूसरा है फाइनेंस के लिए, क्योंकि maximum as a data scientist हम काम करते हैं।
हेल्थ केयर डोमेन में और फाइनेंस डोमेन में, राइट। तो उस चीज का आपको प्रोजेक्ट होना ही चाहिए आपके resume में। और आप स्पेशलाइज बनना चाहते हो, जैसे कि कंप्यूटर विजन में आपको स्पेशलाइज बनना है या नेचुरल लैंग्वेज में आपको स्पेशलाइज बनना है, तो आपके पास कंप्यूटर विजन के प्रोजेक्ट होने चाहिए, आपके पास नेचुरल लैंग्वेज के प्रोजेक्ट होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पर मैंने बता दिया कि हमारे यहाँ पे सबसे पहले टेबल बनाना है और टेबल में हमें उसको अच्छी तरीके से मेंशन करना है। जैसे कि नेम है, उसके बाद हमारे प्रोजेक्ट का नाम, और ये जो प्रोजेक्ट है वो कौन से इंडस्ट्री को बिलोंग करता है ये भी हमें बताना है। जैसे कि मैंने बोल दिया एग्रीकल्चर, राइट। नेक्स्ट हमें क्या करना है, डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन के बाद हमारे जो भी प्रोजेक्ट है, जो भी प्रोजेक्ट का मेन एम है वो हमें यहाँ पर बताना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने बोल दिया कि भाई this is a computer vision project and domain is agriculture, the aim of the project is to detect diseases of the pigeon tea plant. तो यहाँ पर हमें हमारे प्रोजेक्ट की ब्रीफ इंट्रोडक्शन देनी है और एक चीज का ध्यान रखना है, इस प्रोजेक्ट में इस प्रोजेक्ट में हमने कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है ये भी हमें बताना है। जैसे कि मैंने बता दिया कि इसमें हमने सी एन एन का इस्तेमाल किया और इसको हमने डिप्लॉय भी किया ए डब्ल्यू एस का इस्तेमाल करके ई सी टू इंस्टेंस के ऊपर, और यहाँ पे हमने फ्लास्क का इस्तेमाल किया। तो देख सकते हो हमारे यहाँ पे सेकेंडरी कीवर्ड है वो पूरे के पूरे इसमें आ चुके हैं, राइट। इसी के साथ हमारा प्राइमरी कीवर्ड है ये भी यहाँ पर आ चुका है और इसी के साथ हमारा डोमेन है वो भी यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जो भी आप यहाँ पे प्रोजेक्ट लिखते हो आपको जस्ट बताना नहीं है कि भाई मैंने ये प्रोजेक्ट बनाया है, आपको यहाँ पे प्रूफ देना है। आपको प्रूफ मतलब जो भी प्रोजेक्ट है जिस जगह पर आपने उसका सोर्स कोड रखा होगा उस सोर्स कोड का आपको यहाँ पे पाथ देना है। पाथ देना जरूरी है। आपने गिटहब के ऊपर रखा होगा तो आपको गिटहब रिपोजिटरी यहाँ पे उसकी लिंक देनी है। आपने कोई ब्लॉग में उसको एक्सप्लेन किया है तो उस ब्लॉग का आपको यहाँ पे एड्रेस देना है। इसी तरीके से सेम थिंग को फॉलो करना है और आपको जितने भी आपके प्रोजेक्ट है कम से कम मैक्सिमम मैं बोलूंगा आपको चार प्रोजेक्ट रखो, कम से कम तीन प्रोजेक्ट रखना है, मतलब रखना ही है। तो इस तरीके से आपको प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी देनी है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, नेक्स्ट आपको जो भी आपने काम किया होगा, जैसे कि आप ब्लॉगिंग करते हो, आप कोई चैनल चलाते हो, आप जो भी काम करते हो उस काम की यहाँ पे आपको लिंक दे सकते हो। जस्ट यहाँ पे मैंने आपको टेम्पलेट के लिए बताया है, राइट। तो यहाँ पे जैसे कि आप कोई पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर ब्लॉग लिख रहे होंगे तो वहां पर आप उस ब्लॉग की जानकारी यहाँ पर दे सकते हो। आपका यहाँ पे गिटहब रिपोजिटरी होगा वो भी यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपने जहां पर भी काम किया उसकी आप यहाँ पे लिंक दे सकते हो। नेक्स्ट है आपकी अचीवमेंट। आपने आज तक क्या-क्या अचीव किया है वो आपको बताना पड़ेगा। आपने किया भी नहीं होगा तो आप यहाँ पे थोड़ा सा घुमा सकते हो आपका resume अच्छा बनाने के लिए। जैसे कि यहाँ पर मैंने बोल दिया कि भाई मैंने फर्स्ट प्राइज जीता है मेगा प्रोजेक्ट में, उसके बाद मैंने बता दिया कि फर्स्ट प्राइज जीता है मैंने माइंड ब्लॉगिंग में, कौन सी कंपटीशन थी उसका नाम यहाँ पे बता दिया, और कौन से कॉलेज या जो भी ऑर्गेनाइजेशन होंगी जिसके तरफ मुझे ये अवार्ड मिला है उसकी आपको जानकारी ब्रीफ में देनी है, आपको पूरी स्टोरी यहाँ पर नहीं बतानी है। तो इस तरीके से आपको अचीवमेंट करनी है। आपने कोई सोशल काम किया होगा वो आप बता सकते हो, आपके क्लास में आपको कुछ अवार्ड मिले होंगे वो भी यहाँ पर आप बता सकते हो। आप कोई कंपनी में काम कर रहे होंगे, आपने कोई टारगेट को कंप्लीट किया होगा तो वहां पर आपने जो भी अचीव किया होगा उसकी जानकारी यहाँ पर आप दे सकते हो।
अब यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है, वो भी हमें यहाँ पे सही तरीके से मेंशन करनी पड़ेगी, नहीं तो आपके यहाँ पे लग जाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको टेक्निकल स्किल लिखनी है। क्या करना है, टेक्निकल स्किल लिखनी है। और यहाँ पर क्या करना है, लैंग्वेजेस। यहाँ पर हमें बताने पड़ेंगे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हमने कौन सी कौन सी की है, जैसे कि पाइथन है, आर है। कम से कम आपको पाइथन का नॉलेज होना ही चाहिए और आपको यहाँ पे मेंशन करना ही पड़ेगा, राइट। उसी के साथ आपके पास आर है, अच्छा है, आपको सी आती है, सी प्लस आती है तो अच्छा है, कम से कम एक लैंग्वेज होगी सफिशिएंट है। नेक्स्ट हमें डेटाबेस के बारे में यहाँ पर बताना पड़ेगा, जैसे कि क्वेरी लैंग्वेज है एसक्यूएल, उसके बारे में भी आपको नॉलेज यहाँ पे बताना पड़ेगा। हालांकि जब हम machine learning इंजीनियर काम करते हैं तो इस लैंग्वेज के ऊपर हम ज़्यादा कोई यूज नहीं करते, लेकिन आप बताने के लिए भाई हमें बेसिक नॉलेज आप बता सकते हो। दस बारह वीडियो इस पर्टिकुलर लैंग्वेज के ऊपर आप देख सकते हो, बेसिक वाले वीडियो, और उसका नॉलेज लेके आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि भाई इसका मुझे थोड़ा बहुत नॉलेज है, तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है पाइथन की लाइब्रेरीज, इसका नॉलेज होना है मतलब होना ही है। First pandas, NumPy, Matplotlib, Seaborn, scikit-learn, TensorFlow, Keras, ये लाइब्रेरी है, इसका नॉलेज आपके पास होना है मतलब होना ही है। नेक्स्ट है ओपन सीवी, आप कंप्यूटर विजन के ऊपर काम करते हो। नेक्स्ट है एनएलटीके, आप नेचुरल लैंग्वेज के ऊपर काम करते हो। नेक्स्ट है ब्यूटीफुल सूप, आप डेटा रैंगलिंग के ऊपर काम करते हो, वो भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। आपको डेटा रैंगलिंग आता है तो वो भी कीवर्ड आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपको टेक्नोलॉजी के नाम आपको लिखना है, जैसे कि डेटा साइंस है, डेटा एनालिसिस है, machine learning, deep learning, artificial intelligence, computer vision, तो जो भी आपके प्राइमरी कीवर्ड है यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट है आपको इसके अलावा जो भी हमारे टेक्नोलॉजी है, जो भी जिस फील्ड के लिए आप काम करना चाहते हो, इसके अलावा भी आपको कोई थोड़ा नॉलेज है तो आप यहाँ पे बता सकते हो, हो सकता है ये आपका प्लस पॉइंट होगा। नेक्स्ट है सॉफ्टवेयर टूल्स, ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप काम करोगे ना तो काम करने के लिए आपको कोई आईडी, कोई पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको उस सॉफ्टवेयर की जानकारी भी देनी पड़ेगी। जैसे कि जुपिटर नोटबुक, तो ये तो हमारा घर है, ये तो हमें बताना ही पड़ेगा। नेक्स्ट है स्पाइडर, जब भी हम हमारे प्रोजेक्ट को डिप्लॉय करते हम स्पाइडर का इस्तेमाल करते या पाईचार्म का इस्तेमाल करते। उसी के साथ गूगल कोलैब का भी आप डाल सकते हो, गूगल एनालिटिक्स, गूगल ट्रेंड, जो भी आप सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हो आपको प्रोजेक्ट करने के लिए उस सॉफ्टवेयर की यहाँ पर आप नाम डाल सकते हो। नेक्स्ट है M S Excel, PowerPoint, Word, ये भी आना चाहिए। एज ए डेटा साइंटिस्ट कभी कभी हमें एक्सेल का इस्तेमाल करना पड़ता है। नेक्स्ट है पावर पॉइंट, वो तो हमें करना ही पड़ेगा, जो भी हम रिपोर्ट बनाते हैं उसको हमें अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करना है, तो उस चीज़ का हमें यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये है हमारे टेक्निकल स्किल। इसके अलावा भी आपके पास अच्छी खासी स्किल होंगी तो यहाँ पर आप डाल सकते हो। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के बाद हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे पर्सनल डिटेल बतानी है। जैसे कि पर्सनल डिटेल में हमारा मेन पूरा नाम होना चाहिए, हमारा शॉर्ट नेम नहीं होना चाहिए, पूरा नाम होना चाहिए ताकि इंटरव्यू को पता चले। उसके बाद है डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको मेंशन करना है। जैसे कि बहुत सारे लड़कियां अपनी डेट ऑफ बर्थ छुपा लेती है, लेकिन कंपनी क्या करती है, कंपनी आपकी डेट ऑफ बर्थ के ऊपर फोकस करते हैं। जब आप एक्सपीरियंस बताते हो तो इस बंदे को कितना एक्सपीरियंस है, कब ये पैदा हुआ था, वो चीज़ के ऊपर फोकस करते है कंपनी।
राइट। नेक्स्ट है परमानेंट एड्रेस। आज तो पेंडेमिक सिचुएशन में कंपनी जब भी आपको स्क्रीनिंग का कॉल आता है तो भाई बोलते हैं कि आप कहां पर फिलहाल जिंदा हो, तो ये तो आपको पूछा ही जाता है, तो उसके लिए आपको आपका एड्रेस बताना पड़ेगा। नेक्स्ट आपको कौन सी कौन सी लैंग्वेज आती है, कम से कम तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज आनी चाहिए, मतलब आनी चाहिए, नहीं आती होंगी तो आप उसके लिए फिट नहीं हो। नेक्स्ट है जेंडर, आपको ये भी बताना पड़ता है। मैरिटल स्टेटस आप बता सकते हो, नेशनलिटी आप बता सकते हो, हॉबीज क्या है ये भी आप बता सकते हो। और ध्यान रखना है आपको इस तरीके से हॉबीज बतानी है कि वो हॉबीज उसमें से एक कम से कम एक हॉबी आपके फील्ड से रिलेटेड होनी चाहिए। मान लो आपके फील्ड के रिलेटेड नहीं है तो मैं आपको बोलूंगा कि आपको कुछ ना कुछ तो यहाँ पे पेलना पड़ेगा। नेक्स्ट है एरिया ऑफ इंटरेस्ट, आपको कौन से कौन से एरिया में इंटरेस्ट है ये भी आप बता सकते हो, ये प्लस पॉइंट होगा। नेक्स्ट है स्ट्रेंथ, आपकी क्या स्ट्रेंथ है ये भी आप बता सकते हो। तो इस तरीके से आपको पर्सनल डिटेल में आपको जस्ट कम से कम जानकारी देनी है, आपके यहाँ पे पूरा बायोडेटा देना नहीं कि आपका रंग क्या है, आपकी हाइट क्या है, आपका वेट क्या है, ये चीजें नहीं देनी है। जो कंपनी को रिक्वायर्ड है वही चीजें यहाँ पे मेंशन करनी है। नेक्स्ट हमें लास्ट पॉइंट देना है और लास्ट पॉइंट क्या है, डिक्लेरेशन। यहाँ पर आपको ये बताना है कि हमने यहाँ पर अब वो मतलब जो भी हमने इंफॉर्मेशन यहाँ पर बताई है वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन मेरे नॉलेज के हिसाब से पूरी की पूरी एक्यूरेट है। तो ये आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन देना पड़ता है। डिक्लेरेशन के बाद आपको क्या करना पड़ता है, आपको डेट देनी पड़ती है, उसके बाद प्लेस देना पड़ता है और आपको राइट साइड के एंड में आपको आपका नाम देना पड़ता है और वहां पर आप साइन भी कर सकते हो। अब यहाँ पर ध्यान रखना है, बहुत सारे लोग डेट क्या करते हैं, आप दो साल तीन साल के पहले resume बनाया है वही resume लेते हैं, वही डेट के साथ वही resume अपलोड करते हैं, तो ये आपकी गलती होगी। यहाँ पर आपको दिखता है कि आप कितने आलसी इंसान हो। यहाँ पर आपको क्या करना है, जिस डेट के ऊपर आपको resume सेंड करना है तो मैं आपको यही बोलूंगा कि उसी दिन की डेट आपके resume में होनी चाहिए या कम, कम से कम उसके चार पांच दिन के अंदर की ही डेट होनी चाहिए। नहीं तो यहाँ से आपको डायरेक्ट पता चलता कि भाई ये कितना इंसान जो भी पोस्ट है उसके लिए इंटरेस्टेड है। तो ये जानकारी आपके resume में होनी चाहिए, मतलब होनी चाहिए। तो इस तरीके से हमने हमारा जो resume उसका हमने मेकअप कर लिया है। तो चलो यार अभी हमारा resume किस तरीके से दिखता है, हम ऊपर से लेकर नीचे आते हैं, धीरे धीरे आते हैं, फास्ट में नहीं आना है। तो जैसे कि हमने बोला कि हमारे जो फेस है, चलो हम फिर से फेस के ऊपर आते हैं। तो देख सकते हो इस फेस को एक बार पूरा ध्यान लगा के देखो हमने क्या क्या चीजें यहाँ से उठाई है और हमारे resume में इंप्लीमेंट किए। इसके अलावा भी आप ढेर सारी चीजें कर सकते हो, इसके ऊपर भी आपको काम करना है। इसके अलावा भी और आपके resume को अट्रैक्टिव बनाना है, अलग-अलग फॉर्मेट रहते हैं उस फॉर्मेट में बनाना है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। लेकिन जो यहाँ पे हमने resume बनाया है वो हंड्रेड परसेंट टेस्टेड है। यही resume यही फॉर्मेट का इस्तेमाल करके कम से कम तीन चार स्क्रीनिंग के कॉल आ रहे हैं, उसी के साथ हर दिन में दो दो इंटरव्यू स्केड्यूल हो रहे हैं। तो देख सकते हो जब भी आपका resume का आप पेज बनाओगे तो पेज में आपका मार्जिन होना चाहिए, उसके बाद आपकी बिंदी मतलब आपका मेन टारगेट, आप कौन हो इस नाम से समझ में आना चाहिए कि भाई ये बंदा क्या है। लेफ्ट आई हमारी जानकारी होनी चाहिए, कॉन्टैक्ट नंबर हमारा नेम, राइट I में दिखाना है कि हमारे जो भी लिंक्स है वो आपको शेयर करना है, करियर ऑब्जेक्टिव हमारा नोज है, उसके बाद अपर लिप है, समरी ये इंपॉर्टेंट है, उसके बाद उसके बाद हमें मुंह से अंदर हमारे ब्रेन में घुसना है तो हमने हमारे ब्रेन में क्या क्या भी डाला है वो हमें देखना है, मतलब एजुकेशन, सर्टिफिकेशन, उसके बाद एक्सपीरियंस हमारे पास क्या है, प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमें बतानी है। उसके बाद हमने जो भी काम कर रहे हैं हमारे ब्लॉग है उसके बारे में आप देख सकते हो। उसके बाद अचीवमेंट आपने क्या किया, टेक्निकल स्किल क्या है, पर्सनल अपने डिटेल क्या है, डिक्लेरेशन क्या है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपका resume बिल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है, जब भी आप resume बिल्ड करते हो तो उसमें जो टेक्स्ट लेते हो उसका फॉन्ट कौन सा है और उसके बाद उसका फॉन्ट साइज क्या है उसके ऊपर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पर आपने बोल्ड कौन से वर्ड को बनाया है ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, राइट। और उसके साथ आपका जो मेन टाइटल है उसका जो भी फॉन्ट है उसका फॉन्ट साइज क्या है वो भी आपको सही तरीके से देना पड़ेगा, नहीं तो कई जगह पे बड़े वर्ड रहेंगे, कई जगह पे छोटे वर्ड रहेंगे, तो ये सही नहीं है। आपका जो resume एकदम प्रोफेशनल फॉर्मेट में होना चाहिए, आपको यहाँ पे स्टाइलिश नहीं बनाना है, यहाँ पे फैंसी नहीं करना है आपके resume को, इस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ेगा। और ध्यान रखना है जो भी यहाँ पे आप लिंक्स देते हो ये लिंक्स आपकी क्या करने हैं, इस लिंक के ऊपर क्लिक कर दिया तो डायरेक्ट वो पर्टिकुलर बंदा उस पर्टिकुलर पेज के ऊपर जाना चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपका जो भी टेक्स्ट है उसको सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको इंसर्ट में जाना है, इंसर्ट में जाने के बाद लिंक्स के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपका मेन टेक्स्ट आएगा और जो भी लिंक रहेंगी यहाँ पर आपको डाल देने है। उसके बाद ओके बटन को क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपका जो भी टेक्स्ट है वो लिंक में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने बता दिया कि हमारा resume किस तरीके से बिल्ड करना है। और नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट चीज इंपॉर्टेंट है, जो भी आप resume बनाते हो तो जैसे कि हमारा फर्स्ट पेज है तो यहाँ पर आपको पेज यहाँ पे कॉर्नर में लिखना पड़ेगा कि भाई ये फर्स्ट पेज है। आपका सेकंड पेज है तो आपको यहाँ पे सेकंड पेज लिखना पड़ेगा। आपका यहाँ पे थर्ड पेज है तो यहाँ पे थर्ड नंबर लिखना जरूरी है। मान लो आपका पेज आगे पीछे हो जाता है तो जो इंटरव्यूअर है उसको समझ में आना चाहिए कि भाई ये पेज का सीक्वेंस क्या है। उसी के साथ आपको ध्यान रखना है आपका जो resume है वो कम से कम दो या तीन पेज के अंदर ही होना चाहिए, नहीं तो आपने 10-10 पेज का resume बना दोगे तो वो सही नहीं होगा। कम से कम दो, मैक्सिमम थ्री हो सकता है, मिनिमम टू और मैक्सिमम थ्री, इसके अंदर ही आपका resume बना। और आप बोलोगे कि यार नहीं भाई मुझे एक ही पेज में आपका resume बनाना है, तो मैं बोलूंगा कि भाई वो resume नहीं है, वो आपका जस्ट बायोडेटा है। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं एक ही पेज में पूरा डाल देते हैं। ये तो बात सही है कि आप एक पेज में पूरा डाल सकते हो, लेकिन पढ़ने वालों को भी सही तरीके से पढ़ने के लिए आना चाहिए, नहीं तो एकदम आपका जो resume रहता है एकदम कॉम्प्लेक्स बना लेते हो तो पढ़ने वालों को समझ में नहीं आता कि आपने क्या क्या किया है। तो इसलिए मैं आपको बोलूंगा कि मिनिमम दो पेज का बनाओ, मैक्सिमम थ्री पेज का। और ये डिपेंड भी करता है कि आपके पास कितना एक्सपीरियंस है। आपको पचास साल का एक्सपीरियंस है, आपने बहुत कुछ काम किया है, तो उसके लिए तो आपका resume डेफिनेटली आपका resume की साइज बड़ी हो जाएंगे। अब यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा, आप फ्रेशर हो, आपके पास एक्सपीरियंस बिल्कुल नहीं रहेगा, राइट। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आप जितने भी आपके प्रोजेक्ट है उसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। आप कोई पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आप ब्लॉग बना सकते हो और आपको ब्लॉग बनाना जरूरी है क्योंकि आपका वर्क शोकेस करना पड़ेगा। तो शोकेस करने के लिए ढेर सारी वेबसाइट है, वहां पर आप ब्लॉग बना सकते हो या आप खुद का भी ब्लॉग बना सकते हो, उसके ऊपर जो भी आपने प्रोजेक्ट किया है उसको आप पूरे डिटेल में बता सकते हो। लेकिन आपके पास ऐसा कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं है, आप इंटरेस्टेड हो ब्लॉग बनाने के लिए तो आप हमें ईमेल कर सकते हो। जैसे कि हमारी वेबसाइट है Indian AI production, वहां पर आप आपके ब्लॉग राइट कर सकते हो, उसके लिए आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। आपको जस्ट चैनल के अबाउट पेज में जाना है, वहां पर आपको ईमेल आईडी मिल जाएंगे।
इसी के साथ आपका प्रोजेक्ट है उसको आप पूरा डिटेल में किसी को एक्सप्लेन कर सकते हो वीडियो के माध्यम से, तो वो वीडियो भी आप हमें शेयर कर सकते हो। हम हमारे जो चैनल है उसके ऊपर आपका वीडियो अपलोड कर लेंगे। इसी के साथ आप सही तरीके से बोल नहीं पाते हो, आप एक्सप्लेन नहीं कर पाते हो, आप आपका प्रोजेक्ट मुझे सेंड कर सकते हो, मैं उस प्रोजेक्ट को खुद एक्सप्लेन करूंगा और जो भी क्रेडिट्स रहेगा वो क्रेडिट आपको पूरा जाएगा। ब्लॉग के लिए, वीडियो के लिए, जो भी आपका प्रोजेक्ट रहेगा उसके लिए आपको क्रेडिट पूरा का पूरा मिल जाएगा। और एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहूँगा, मान लो कोई पर्सन है, उस पर्सन ने बहुत सारे स्ट्रगल किए लेकिन उसको अब तक एक भी कॉल नहीं आया है, उसका दिमाग अभी इतना घूम चुका है कि भाई इस फील्ड को मैं छोड़ना चाहता हूँ। ऐसे ख्याल आपके दिमाग में आ रहे होंगे तो ऐसा कभी भी सोचना नहीं है, टाइम लगेगा। आपका जो भी एक्सपीरियंस है उसको बढ़ाते चलो, ज्ञान लेते चलो, एक दिन ऐसा आएगा कि आप बहुत कुछ उखाड़ लोगे। इसलिए नेवर गिव अप, आपको प्रयास करते रहने, आप दिन ब दिन लर्न करते जाओगे। आपको ऐसा नहीं सोचना कि भाई अभी मुझे job नहीं मिल रही, मुझे कॉल नहीं आ रही, तो ऐसा नहीं सोचना है। टेम्परेरी आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही होंगी तो आप उसके लिए कोई पर्टिकुलर कोई आप टेम्परेरी job कर सकते हो, लेकिन job करते समय आपको स्टडी करना पड़ेगा, क्योंकि इस फील्ड में एज अ फ्रेशर के लिए job मिलना बहुत बहुत हार्ड है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। आपका भी दिन आएगा, लेकिन आपको क्या करना है, सब्र करना है, आपको चलते रहना है, आपको छोड़ना नहीं है। अब यहाँ पर आपको ढेर सारे टेम्पलेट्स है, जैसे कि इस resume के जो अभी ये resume ये 100% टेस्टेड है, इसके ऊपर अच्छे खासे कॉल आ रहे हैं, अच्छे खासे इंटरव्यू स्केड्यूल हो रहे हैं। लेकिन इसके अलावा भी आपको ढेर सारे resume चाहिए, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम की लिंक मिल जाएंगी, उस टेलीग्राम के लिंक को आपको क्लिक करना है और आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है। वहाँ पर आपको जितने भी resume चाहिए अलग अलग फॉर्मेट में, वहाँ पर आपको मैं resume शेयर कर दूंगा। इसी के साथ आने वाले नेक्स्ट ट्यूटोरियल में बताऊंगा कि यार naukri डॉट कॉम के ऊपर जाकर हम किस तरीके से अच्छा खासा job search कर सकते हैं और किस तरीके से अप्लाई करेंगे और उसके बाद हमें किस तरीके से वहां से कॉल आएंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में देखेंगे। और उसके बाद आने वाले नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम क्या करेंगे, लिंक्डइन के ऊपर जाएंगे और वहां पर हम किस तरीके से job को अप्लाई करेंगे उसके ऊपर भी हम काम करेंगे। जो भी आपके दिमाग में सवाल होगा उसका आपको आंसर चाहिए तो आपको कमेंट बॉक्स में जाना है और वहां पर आपको मुझे बताना है। और इसी के साथ जो भी अभी आप मैंने ट्यूटोरियल बनाया है, बहुत ट्यूटोरियल लंबा हो चुका है, जितने मुझे टॉपिक कवर करने थे, जो भी मुझे पॉइंट कवर करने थे उसको मैंने पूरी कोशिश की है, लेकिन इसके अलावा भी ढेर सारे पॉइंट्स हैं उसको अभी मुझे कवर करना है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, उसके लिए मैंने सोचा कि हम लाइव क्लास ले सकते हैं, मतलब हम लाइव आ सकते हैं और उसके बाद जो भी आपके सवाल होंगे, जो भी आपके मन में सवाल होंगे उसके ऊपर हम क्या करेंगे, उसके ऊपर जो भी मेरा एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो आप चाहते हो कि आपके क्वेश्चन के आंसर लाइव आपको मिल जाए तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो भी ये वीडियो है ना, इस वीडियो में कम से कम 200 लाइक्स होने चाहिए और कम से कम 100 कमेंट्स होने चाहिए, ताकि मुझे समझ में आएगा कि जो भी पर्सन है वो इंटरेस्टेड है उसके सवाल के जवाब प्राप्त करने के लिए। तो चलो यार इस ट्यूटोरियल को हम ये पे एंड करते हैं, मिलेंगे हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।